सन पंद्रा सो पैसट मुस्लिम शासको द्वारा भारत पर काविज हुए लगभग छे सो साल भी चुके थे उत्तर में मुगलों के नाम से सुन्नी तो मध्य में शाहों के नाम से शिया राज कर रहे थे दक्षिन में विजे नगर आखरी हिंद्वी सामराज्य था इसकी समाप्ती के साथ ही समपूर्ण भारत मुस्लिम सामराज्य होने वाला था पंद्रा जन्वरी 1565 को मुस्लिम शासको द्वारा विजे नगर के अंतिन सम्गाट राजा रामराय के गतन का जूली पर चढ़ा दी दे और इसी के साथ हुई हिंद्वी सामराज्य की संपूर्न समाक्ति की घोशना पर फिर भारत को बैबिलोन की तरहा किताबों के पन्नों से गुम होने से कैसे बचाया गया कैसे एक मृत कर दी गई सभ्यता फिर जीवित हुई इस कहानी की शिरुवात हुई सन 1645 महराश्ट्र के रायरेश्वर मंदिर से एक 16 वर्ष के बालक द्वारा शिवलिंग पर अपना खौन चरहा हिंद्वी स्वराज्य की शपत दी इस पराक्रमी बालक का नाम था शिवाजी राजे भोसले केवल 16 वर्ष के इस बालक ने 2000 की सेना के साथ विश्व की सबसे बड़ी सल्तनक को चुनौती डेडा गी एक एक कर वो मुगलों वो शाहों के किले जीतने लगा सन 1669 मुस्लिम जगत के सबसे खुंखार सिपे सलार अफजल खा को शिवाजी से निपटने के लिए भेजा गया कहा जाता है कि शिवाजी पर आकरमन की शुरुआत जलाद अफजल खा ने अपनी चालेस रानियों के कतल से की थी लेकिन शिवाजी की चतुराई के सामने अफजल खा की बेरहमी भी काम ना सकी स्वयम को अफजल खा से डरा हुआ बताकर शिवाजी ने उसके सामने संधी का प्रस्ताव रख दिया अहंकार में मदहोश अफजल खां चंद सैनिकों के साथ संधी करने शिवाजी के किले में दाखिल हो गया। शिवाजी ऐसा मौका चूटने वालों में से न थे। शिवाजी द्वारा अफजल खां का अंत कर मुस्लिन सल्टनत को बड़ी माद दे दी गई। इसके बाद तोलहापु, पवन खिल, उम्बेर खिल, चाकन, कल्यान, सिहिगर, कुरंदर और कुणे जैसे दर्जनों युद्धों में शिवाजी द्वारा मुस्लिन सल्टनत की जड़े हिला शिवाजी को रोकना ना मुम्किन सा हो गया था। ऐसा लग रहा था। मानो दक्षिन में विजे नगर का हिंदवी राज फिर से जन्म ले रहा हो। पर औरंग जैब भी जोश में फोश्क होने वालों में से नहीं था। कुछ दिन के धैर्य के बाद उसने एक दिल्चस्प दाव खेला। अपने अधीन हिंदू राजा जैए सिंग को उसने शिवाजी के मुकाबले में खड़ा कर दिया। हिंद्वी सुराज्य की कामना करने वाला शिवाजी हिंदू राजा पर वार नहीं कर पाएगा। औरंग जैब ये बात भली भांती जानता था। और ऐसा ही हुआ। शिवाजी को पहली बार पीछे हटना पड़ा। जीते हुए 35 में से 23 किले मुगल सल्तनत को वापिस करने पड़े। एक बार फिर भारत भूमी के किसी योध्धा को अपनों के ही कारण पर रास्त होना पड़ा। इसके बाद शिवाजी ने एक हैरान कर देने वाला निर्णे लिया। उन्होंने औरंग जेब को एक पत्र लिख उसकी और मित्रता का हाथ बढ़ा दिया। सब स्तब्द रह गए। शिवाजी इस दाव से क्या हासिल करना चाते थे किसी को कुछ नहीं समझ आ रहा था। शिवाजी को जुका हुआ देख औरंग जेब काफी प्रसन्न हुआ। समझ रहा था। और आखिर एक दिन 6 जून 1674 में शिवाजी ने 50,000 से अधिक ब्राहमनों, पुरोहितों, शत्रिये राजाओं, वव्यपारियों को एक भव्य समाहरों में एक गत्र किया। सबके सामने वेद मंत्र उचारण के बीच शिवाजी ने स्वयम को छत्रपती कर दिया। हिंद्वी सल्तनत अब एक स्वतंत्र सल्तनत एलान की जा जुती थी। और अंजे क्रोज से बहुत लाउड हा। शिवाजी द्वारा एक अलग सल्तनत की खोशना सीधी मुगल सामराज्य को बड़ी चुनोपी पर अब बहुत देर हो जोगे। और अंजेक के साथ संधी की आड में शिवाजी द्वारा अबार शक्ती इकठी की जा चुकी थी। सैंकडो किलो को फतेह कर हिंद्वी सल्तनत का प्रभाव पूरे दक्षिन भारत में फैला दिया गया था। और अब उत्तर के मुगलसाम राज्य से निपटने का समय था। लेकिन एक दिन तीन अप्रेल 1680 को अचानक शिवाजी की मृत्यों की खुड़ा। सभी की धर्गने रुक सी गई। समय थम सा गया। निकटम लोगो द्वारा उनकी मृत्यों का कारण तेज बुखार बताया जा रहा था। एक बार तो आजाद भारत का सपना चकना चूर होता दिखने लगा। पर इसके विपरीत शिवाजी द्वारा सुलगाई राश्ट्र प्रेम की आग उनकी मृत्यों के बाद और भी तीव रोहोगी। बाजी राओ पेश्वा, रानो जी सिंधिया, मलहर राओ होलकर, रगुजी भोसने, दामा जी गायकवाट, महदा जी शिंदे, दत्ता जी राओ, धन्ना जी जाधरव जैसे एक से एक राश्ट्र भक्त हिंद्वी सामराज्य से पैदा होने लगे। देखते ही देखते हैं, बुन्देल खंड, गुजरात, अजमेर, बेरार, मुल्तान, अवत, आगरा, अलाबाद, लाहौर, एक के बाद एक सभी मुगल राज्य गिरते चले गए। 1760 तक मुगल सल्तनक सिर्फ दिनली के इर्द गिर्द सिमट कर रह गई। उत्तर में पेशावर से लेकर दक्षिन में पॉंडेचरी तक हिंद्वी स्वराज्य का पर्चम फैल गया। इस प्रकार छत्रपती शिवाजी द्वारा भारत की सभ्यता को दैबेलोन की दरहा किताबों से गुम होने से पचाल लिया गया। प्रकार भीता की देडि़ो जिए बिलाई बिलाई गया। बिलाई गया। बिलाई गया।